हालो माई दियर स्टूजिंट्स अगेन विल्कम ओन माई योट्यूब चैनल आज हम रीड करेंगे हर्यान अबॉर्ड कंप्यूटर साइंस 12th क्लास का 1st चेप्टर तो उसमें हम रीड करेंगे आरे एंड इस्ट्रक्चर आरे हम डेटेल में पढ़ चुके 11th क्लास में स्ट्रक्चर आपके लिए न्यूर टॉपिक हैं फिर भी एक बार अरे का हम ब्रेफ इंट्रोडक्शन एक बार पढ़ लेते हैं जैसे मैंने आपको एक प्रॉब्लम दी आपको एक प्रोग्रेम राइट करना है विच रीड सेन स्टॉर्स दा मार्क्स ओफ ट्वेंटी सुडि कराने है या यूजर से एंटर कराने है तो मुझे कितने वरियाबल लेने पढ़ेंगे 20 कितने वरियाबल 20 मैं किस टाइप के है माक्स इंटेजर टाइप के तो मैं क्या डिकलियर करूंगे इंट M0, M1, M2, M3, M2, M19. Suppose मैंने बोल दिया 100 students के तो मुझे कितने वरियाबल बन 2D attractions को बार-बार write करें तो यह हमारा क्या है? time wastage. So, इसका solution क्या है आपके पास? array. क्या है इसका solution? array. array क्या होता है? इस ग्रूप ऑफ वेरियेबल सॉफ प्सेब डेटा टाइप. इस अ ग्रूप ऑफ वेरियेबल ऑफ सेम डेटा टाइप. अगर डेटा टाइप सेम है तो उनका हम एक क्या बना देते हैं, गुरुब बना देते हैं, तो देखो, syntax देखो, इसका क्या होगा, int, सबसे पहले आएगा data type, then name of array and then size, अब देखो, मुझे data type क्या चाहिए, int, क्योंकि marks किस type की है, integer type की, array का नाम क्या होगा, मैंने array ही लिया, आप कुछ भी ले सकते हैं, array 123 2 3 whatever you want जो भी आप चाहते हैं वहीं आप ले सकते हैं उसके बाद size मुझे कितना चाहिए 20 also आपको पता है कि first variable जो start होता है वो किस से start होता है 0 से start होता है 0 से start होता है तो हमारा ही कहां तक जाएगा ना 19 तक ना कि 20 तक बट जो length है रही कि वो क्या रहेगे आपके 20 अब बारे का एक program हम कर लेते हैं कि सेम उपर वाला ही program करते हैं कि आपको 20 students के mask keyboard से enter कराने हैं और उनको display कराने है तो देखो आप header file starting में add करोगे hash include io stream.hash include cornio.h यह हम क्यों लगाते हैं यह मैं आपको previous वीडियो में बता चुके हूँ अब हमारा main जो प्रोग्रेम में वो कहां से start होता है int से int main function से int main यह हमने main function start किया यहां पर फिर हम क्या करते है variable declare करते हैं तो यहां पर हम क्या declare करेंगे बिटा array क्या declare करेंगे array declare करेंगे array देखो यह मैंने क्या लिया data type data type क्या मेरे पास int उसके बाद name of array name of array क्या है हमारा मैंने यहां पर ले लिया item और हमारी length कितने 20 ठीक है और हमने semicolon से इसको terminate कर दिया जब भी हम semicolon से terminate करते हैं तो वह चीज़ क्या होती है आपकी यहां पर declaration तो यह क्या है आपकी array declaration उसके बाद मैंने cout function लगाया cout function क्या होता हमारा output function होता है enter marks of the students जो भी आप inverted commas में लिखते हो वह as it is हापका output window पे लिखा हुआ आता है फिर हम क्या लगाएंगे लूप लगाएंगे क्या लगाएंगे लूप लगाएंगे यह कौन सा लूप है for loop हम लूप पढ़ चुके है while loop do while loop and for loop 11th class में तो मैंने यहां पर क्या लगाया आपका for loop int i equal to 0 i less than 20 i plus plus मैंने i किस टाइप का variable है वो यहीं पर declare कर दिया ठीक है मेरा कहां तक जाएगा अब हम क्या करेंगे keyboard से input लेंगे अब हम क्या करेंगे keyboard से input लेंगे input लेंगे तो कौन सा function लेंगे c in क्या लेंगे c in item i item i item क्या है name of the array i क्या हो जाएगा आपका variable कहां से start होगा 0 चेक करेंगे आपके condition 0 less than 20 marks enter करा दो first student के लिए 1 less than 20 2 3 4 5 up to 19 हमारा loop कहां तक चलेगा 19 तो इसलिए 0 से लेके 20 तक बच्चों के हम marks keyboard से enter करा सकते है read का meaning यह होता बेटा कि आप keyboard से marks enter करा रहे हो उसके बाद फिर हमने function लगाए c out all the marks of the students यह हम क्यों लगा रहे हैं जो यह marks हमने यहां पे enter कराए है keyboard से उनको display करने के लिए उनको output window पे show करने के लिए हमने फिर क्या लगाए c out function अब क्या लगाएंगे फिर से for loop लगाएंगे तो हम क्या use करेंगे c out और यह हमारा क्या है item i की जो भी हमने एंटर कराए है marks वो सब हमारे क्या हो जाएं display हो जाएं ओके अब हम करेंगे structure अब हम क्या करेंगे structure फर्स हम compare करेंगे array and structure देखो array में हमने क्या क्या था it can store similar data type it can store similar data type structure में it can store different data type it can store different data type आप imagine करो कि आपको एक person की न personal information को आपने store करना है ठीक है personal information में क्या जाएगा जैसे id name address salary जो id है वो किस type का है integer type का name है वो किस type का है character type address आपका int और where care integer भी हो सकता है character type भी हो सकता है मैंने यहां पर suppose integer ले लिया salary float भी हो सकती और int भी हो सकती है तो यह data type क्या है different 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 data type को अगर एक ही place पे हमें store करना है यह कि variable में अगर हमें store करना है तो हम क्या use करेंगे structure हम क्या यूज करेंगे structure यहां पर देखो जैसे array लिया था अरे में सारी वेल्यू किस टाइप की है इंडीजर टाइप की बट यहां पर यह देखो structure structure में क्या है ID मेरा int है salary मेरा क्या है float है name मेरा क्या है character है तो यह तीनों एक ही जगह पर एक ही variable में अगर हमें store करना है तो हम क्या लेंगे structure इसलिए हमने structure को क्या बोला है different data type बट अरे में क्या था आपका similar data type ओके next हम पढ़ते है what is a structure structure होती क्या है structure is a user defined data type हम data type की हमने types previous class में हम पढ़ चुके हैं तो structure कौन सा है आपका user defined a structure can group items of different data types into a single type जैसा हमने बता है different data types से कोई integer था कोई floor था कोई character था उन सब को हमने किस में store किया एक single variable में एक single type में अब हम देख लेते हैं syntax कि structure का syntax क्या होता है syntax I think सब समझते होंगे syntax क्या होता है format syntax देखो struct structure name struct क्या है बेटा keyword keyword क्या होते है fix word keyword क्या होते है fix word वो words जो c++ ने fix कर दी है struct structure name अब आप यहां पर कोई भी name दे सकते हैं उसके बाद data type data member 1 data type data member 2 and so on और फिर आप curly braces को बंद करेंगे और उसके बाद आपने क्या लगाया है semicolon most important thing क्या लगाया है semicolon इनको हम बोलते हैं members क्या बोलते हैं members example देख लेते हैं struct as it is हमने क्या लिखा keyword लिखा structure name मैंने मान लिया क्या बनाई हमने student क्या बना है student student के हमने name store किये name store में सबसे पहले क्या आएगा data type data type किस type क्या है care name और यहां पर size data type name of structure data type उसके बाद जो भी हमने variable लिया है उसका नाम और उसके बाद उसकी size यह array बोल सकते हुआ data type array array name and size उसके बाद int id five five students की हमने id लिया वो किस type के है integer salary किस type की है float name किस type के है character name किस type के है character होता है array is a collection of same data type अभी हमने पढ़ा array किस type का same data type या integer होंग या float होंग या character होंगे but structure is a collection of different data type it is a combination of integer, float, character, okay array has declaration only array के पास सर्फ declaration होती है declaration में हमने क्या किया था data type फिर array का name फिर size और फिर हमने उसको semi-colon से terminate कर दिया था वो array की declaration थी but structure की definition भी होती और declaration भी होती है यह हम पढ़ेंगे there is no keyword array में हमने कोई keyword use नहीं किया but structure में क्या word use किया हमने struct in keyword struct is used array data are accessed using index structure elements are accessed using dot array element access